नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे Acharya jagendra Mishra चैनल पर। आज आषाढ़ गुरु पूर्णिमा के दिन रात सोने से पहले झाड़ू के नीचे चुपके से दबा दे एक चीज, माँ लक्ष्मी दौड़ी चली आएंगी। दोस्तों, पूर्णिमा की तिथि माता लक्ष्मी जी को अत्यधिक प्रिय है। यह दिन भगवान लक्ष्मी नारायण को समर्पित होता है। पूर्णिमा पर भगवान लक्ष्मी नारायण का पूजन करने से जीवन में सुख समृद्धि आती है। हर पूर्णिमा का अपना अलग महत्व होता है। आषाढ़ माह की पूर्णिमा इस बार 13 जुलाई दिन बुधवार को है, यानी कि आज 13 जुलाई दिन बुधवार को है। इसे गुरु पूर्णिमा के नाम से भी जाना जाता है। यह दिन भगवान लक्ष्मी नारायण के साथ ही गुरुओं को भी समर्पित होता है। इस दिन गुरु का पूजन करने से जीवन में तरक्की आती है और कष्टों से छुटकारा मिलता है। इस दिन लोग अपने इष्ट को अपना गुरु मानकर उनका पूजन करते हैं। आज के दिन माता-पिता का आशीर्वाद अवश्य लेना चाहिए। जिन लोगों के व्यापार में या नौकरी में परेशानी आ रही है, तरक्की नहीं हो रही, विवाह में अड़चने आ रही है, ऐसे लोगों को आज आषाढ़ गुरु पूर्णिमा के दिन अपने कुंडली के गुरुदेव यानी कि बृहस्पति नामक ग्रह की पूजा करनी चाहिए। दोस्तों, खास बात तो यह कि आज आषाढ़ गुरु पूर्णिमा के दिन विशेष दुर्लभ शुभ संयोग बन रहे हैं। पूर्णिमा की तिथि माता लक्ष्मी और भगवान विष्णु जी को बहुत ही प्रिय है। पूर्णिमा तिथि पर माता लक्ष्मी जी अत्यधिक प्रसन्न मुद्रा में रहती हैं। अगर आप आज आषाढ़ गुरु पूर्णिमा की रात को सोने से पहले झाड़ू के नीचे चुपके से दबा दें एक चीज, माँ लक्ष्मी दौड़ी चली आएंगी। दोस्तों, झाड़ू हर किसी के घर में होता है, लेकिन क्या आपको पता है झाड़ू को सीधे तौर से माता लक्ष्मी जी से जोड़कर देखा जाता है। झाड़ू को लेकर बहुत सारे शुभ और अशुभ शगुन भी होते हैं। और झाड़ू कैसे रखें, कब खरीदें, कब फेंकें, झाड़ू के नीचे ऐसा क्या दबा के रख दें रात सोने से पहले कि जीवन की सारी खुशियां इकट्ठी हो जाए, सारी परेशानियां दूर हो जाए। आइए जानते हैं इसके बारे में, क्योंकि झाड़ू जो है वो माता लक्ष्मी का प्रतीक है और दरिद्रता रूपी परेशानी को घर से बाहर निकाल देती है, भगा देती है। झाड़ू से जुड़े हुए बहुत सारे प्रयोग हैं। आज हम आपको एक खास बात बताएंगे जो जीवन की तमाम परेशानियों से आपको मुक्ति दिला सकता है। वैसे झाड़ू माता लक्ष्मी का प्रतीक माना जाता है और आर्थिक संपन्नता के लिए कई तरह के हम प्रयोग करते हैं, लेकिन कभी-कभी छोटी-छोटी चीज़ें भी बहुत मायने रखती है। आज हम कुछ खास बात बताएंगे झाड़ू को लेकर। अगर छोटी-छोटी चीज़ों पर ध्यान रखा जाए तो घर से कलह क्लेश खत्म हो जाएंगे, घर में माता लक्ष्मी जी का वास होगा। अगर हम ज्योतिष की माने तो झाड़ू का महत्व सबसे ज़्यादा है। बीमारियों को दूर करने वाली शीतला माता अपने एक हाथ में झाड़ू लिए हुए रहती हैं, इसलिए झाड़ू का नियमित प्रयोग करने से कुछ ही बातों का विशेष ध्यान भी रखना आवश्यक है। जैसा कि आपको पता होना चाहिए कि पूर्णिमा के दिन सूर्यास्त होने के बाद कभी भी झाड़ू नहीं लगाना चाहिए। मान्यता कि ऐसा करने से लक्ष्मी जी रूठ जाती हैं और दूसरी तरफ़ सूर्यास्त होने के बाद झाड़ू तो क्या पोछा भी नहीं लगाना चाहिए। बहुत ज़रूरी हो तो झाड़ू तो लगाए पर कूड़ा बाहर ना फेंकें, वरना घर की लक्ष्मी बाहर चली जाती है। तो छोटी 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 चीज़ों को ध्यान रखना बहुत ज़रूरी है। झाड़ू को ज्योतिष की माने तो हमेशा एक ही जगह पर रखने की व्यवस्था करें। अब ये नहीं कि कहीं पर भी झाड़ू लगाया और कहीं पर भी फेंक दिया, और ऐसा भी ना करें कि झाड़ू को लांघे ना, डांके ना और किसी को भी झाड़ू से मारे ना। इस बात का विशेष ध्यान दें, वरना आपके जो धन आते हैं ना, वो प्रभावित होंगे। आर्थिक परेशानियों से भी आपको गुजरना पड़ सकता है। तो झाड़ू को जहाँ तहाँ बिल्कुल ना रखें। अगर आपने आज आषाढ़ गुरु पूर्णिमा के दिन रात को सपने में झाड़ू देख लिया है तो इसका मतलब है कि माता लक्ष्मी की आपके ऊपर मेहरबान हो रही हैं। माता लक्ष्मी कृपा बरसने वाली है। लेकिन अगर आप बाकी दिन किसी और दिन देख लेते हैं तो फिर ये एक अशुभ है। इसे किसी पौधे या फिर गाय को सुना दें तो इसका अशुभ प्रभाव खत्म हो जाएगा। मानते हैं कि आपके घर में साल छः महीने हो गए और आपके घर में झाड़ू पड़ा है, खराब नहीं हुआ है, आप उसे फेंकना नहीं चाह रहे, आप फेंक दीजिएगा। क्योंकि आज आषाढ़ गुरु पूर्णिमा के दिन इसे पुरानी झाड़ू को फेंक दे, नई झाड़ू को लेकर आएँ और नई झाड़ू का प्रयोग करें। नई झाड़ू का आज यूज़ करें। पुरानी झाड़ू टूटा फूटा हुआ रहता है और घर में जब आप लगाते हैं तो टूट टूट कर गिरता है। तो जीवन के जो धन की परेशानियों को बढ़ा देता है, पुरानी झाड़ू को घर में बिल्कुल भी ना रखें। और जब भी नई झाड़ू आपको उपयोग में लानी हो तो शनिवार के दिन या फिर आज चूँकि आषाढ़ गुरु पूर्णिमा के है तो पूर्णिमा की तिथि के दिन ज़रूर आप लाएँ तो तेज़ी से जीवन में धन आएगा, खुशियाँ आएँगी। जिस तरह से आप अपने घर में धन को छुपा कर रखते हैं, उसी प्रकार से झाड़ू को भी छुपा के रखने की व्यवस्था करें, ढक कर रखने की व्यवस्था करें, लोगों की नज़रों में ना आए, झाड़ू ऐसी व्यवस्था करें, भूल कर भी खुले आँगन में, खुले आसमान के नीचे झाड़ू ना रखें, वरना जीवन में परेशानियाँ बढ़ जाएगी। क्योंकि जब आप खुले आसमान के नीचे झाड़ू रखते हैं तो जीवन में कष्ट बढ़ेगा, ऐसा ना करें। झाड़ू को जब भी अपने घर में रखें, हमेशा ही ढक कर रखने की व्यवस्था करें। वैसे तो झाड़ू रखने की जो सही दिशा है, वो उत्तर पश्चिम की दिशा होती है तो आप उसी दिशा में इसे रखने की व्यवस्था करें। झाड़ू को कभी भी किचन में ना रखें। और दूसरी बात, झाड़ू जब भी लगाते हैं तो कभी कभी क्या होता है, कई बार बच्चे झूठ इधर उधर कर देते हैं और फिर झाड़ू से समेट देते हैं तो ऐसा ना करें। पहले पानी डालें, फिर इसके बाद झाड़ू लगाएँ।
दोस्तों, खास बात तो यह है कि आज आषाढ़ गुरु पूर्णिमा का दिन है और माता लक्ष्मी जी आज काफ़ी प्रसन्न मुद्रा में रहने वाली हैं। और अगर आज आप रात सोने से पहले झाड़ू के नीचे ये चीज़ें दबा देते हैं तो माता लक्ष्मी की विशेष कृपा बरसेगी, दौड़ी दौड़ी चली आएंगी। अगर आपके घर में धन की कमी है, बिजनेस व्यापार में तरक्की नहीं हो रही है, तो आज आषाढ़ गुरु पूर्णिमा के दिन रात सोने से पहले झाड़ू के नीचे थोड़ी सी धनिया दबा के रख दें। धनिया के साथ साथ दो लौंग और दो इलायची भी उसमें रख दें, यानी कि थोड़ी धनिया, लौंग और इलायची एक साथ भी रख सकते हैं झाड़ू के नीचे। माता लक्ष्मी दौड़ी दौड़ी चली आएंगी। माता लक्ष्मी कृपा से आपके घर से धन हानि होनी बंद होंगे, गरीबी कोसों दूर चली जाएगी, रोडपति भी हो जाएंगे करोड़पति। दोस्तों, अगर आप चाहते हैं कि माता लक्ष्मी कृपा सदैव बरसती रहे, माता लक्ष्मी स्थिर वास करें, तो माता लक्ष्मी की सबसे प्रिय वस्तु है कौड़ी। कौड़ी जरूर आप आज रात सोने से पहले झाड़ू के नीचे चुपके से दबा दें तो विशेष लाभ होगा। यह घर में पति पत्नी बच्चे से सुखमय जीवन जीने के लिए आप आज आषाढ़ गुरु पूर्णिमा के दिन रात सोने से पहले झाड़ू के नीचे पांच हल्दी की गांठ रख दें तो विशेष लाभ होगा। या फिर घर से निगेटिविटी दूर करना चाहते हैं, आपको लगता है जैसे घर में निगेटिविटी भर गई है, किसी ने कुछ करा दिया है, तो आज आप निश्चित तौर पे आषाढ़ गुरु पूर्णिमा के दिन रात सोने से पहले पाँच छः साबुत लाल मिर्च रख दें। लाल साबुत मिर्च होनी चाहिए, रख दें। फिर देखें कैसे आपके घर से नेगेटिविटी दूर होती है, किसी का तंत्र मंत्र किया कराया भी वापस चला जाएगा। माता लक्ष्मी कृपा से धन की कमी नहीं होगी। दोस्तों, अगर आप माता लक्ष्मी कृपा प्राप्त करना चाहते हैं आज और आप चाहते हैं कि आपके घर में सुख समृद्धि, धन, वैभव यह सब कुछ प्राप्त हो, तो फिर आज माता लक्ष्मी जी की सबसे प्रिय वस्तु कमल गट्टे के बीज आप रात सोने से पहले जरूर रख दें। या फिर आप चाहते हैं कि आपके घर में सदैव भगवान श्री कृष्ण और माता लक्ष्मी कृपा बरसती रहे बरसती रहे, तो आज रात सोने से पहले झाड़ू के नीचे एक मोर का पंख जरूर रख दें। मोर का पंख रखने से भी आपके घर में सुख समृद्धि बढ़ेगी, कभी भी धन की हानि नहीं होगी। झाड़ू के नीचे कुछ रखें या ना रखें, आप एक सुपारी, दो लौंग और इलायची रख दें। साथ ही साथ एक रुपये का सिक्का आप ज़रूर झाड़ू के नीचे चुपके से दबा के रख दें। एक रुपये का सिक्का हो, पाँच रुपये का सिक्का हो, झाड़ू के नीचे रख दे तो आपके ऊपर जीवन भर माता लक्ष्मी कृपा बरसेगी। दोस्तों, कमेंट में लिखेगा जय माँ लक्ष्मी। साथ ही वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। जय माँ लक्ष्मी।